ये बेसिकली ना इंडिया में प्रॉब्लम है। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि लोगों को एक्सपर्टीज की वैल्यू नहीं पता है। इंडिया में लोगों को टाइम की वैल्यू नहीं पता है।
हम्म।
ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पैसे की वैल्यू तो पता है, दस बीस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए बचाने के लिए अपना पूरा दिन खराब कर देंगे, लेकिन उस दिन की क्या वैल्यू है ये नहीं पता है लोगों को।
हाँ, ऐसा
तो आपको पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा कि मेरी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है। फॉर एग्जांपल, आप बिजनेस ना करके अगर जॉब करते हो, you are well qualified, आपको जॉब भी मिल सकती है।
जी।
फॉर एग्जांपल आपको जॉब मिल सकती है लाख रुपए महीने की, तो एक दिन का कितना हो गया? मोटा मोटा तीन हजार रुपये।
तीन या थ्री
एक दिन में कितने घंटे आप काम करते हो? दस घंटे मान लो काम करते हो, तो एक घंटे की आपकी वैल्यू कितनी हो गई? तीन सौ रुपये।
तीन सौ रुपया।
तो आपको पता होना चाहिए अपने माइंड में कि मेरे एक घंटे की वैल्यू तीन सौ रुपये है।
जी।
तो वो हम कैलकुलेट नहीं करेंगे, हम क्या देखेंगे, अच्छा सामने वाला ये जो बंदा है ना, अगर मैं इस एजेंट को हायर करता हूं, ये मांग रहा है एक प्रोडक्ट के ऊपर दो सौ रुपये, और ये बहुत ज़्यादा है, मैं उससे नहीं करूंगा, मैं तो खुद ही कर लूंगा। उस चक्कर में आप अपने दो महीने खराब कर दोगे। तो दो महीने खराब करने का मतलब क्या हुआ? दो लाख खराब कर दिए।
जी।
इससे बेटर क्या था, उस बंदे को वो कितना मांग रहा था, कमीशन वमीशन सब मिला करके पांच हजार रुपये, दस हजार रुपये, नहीं मैं उसको नहीं कमाने दूंगा, सारा मैं खुद ही कमाऊंगा।
हम्म।
ये बड़ी गंदी सोच है लोगों की,
हाँ, उसी के चक्कर में स्टक हो जाएंगे एंड यस
बहुत गलत सोच है। अगर आप मेरे से पूछोगे ना बिजनेस में, ये तो अभी आप बात कर रहे हो स्टार्टअप की, अगर मैं इससे और एक स्टेप आगे की बात करूं, वो लोग जो होते हैं ना जो एक ही लेवल पे स्टक हो जाते हैं, जो उससे आगे बढ़ नहीं पाते हैं, उनका थॉट प्रोसेस ये होता है कि सारा कुछ मैं खुद ही रख लूं,
जी। हाँ।
मैं किसी को नहीं दूंगा, ना तो मैं किसी और को अपना काम हैंड ओवर करूंगा, ना मैं किसी और को हायर करूंगा, ना मैं किसी और को पैसा दूंगा। उनका दिमाग ये चल रहा होता है कि मैंने अगर किसी को हायर किया और उसको बीस हज़ार रुपये महीने का दिया तो मैं उसको क्यों दूं बीस हज़ार रुपये, मैं खुद ही कमा लूँ ना। तो वो उसी लेवल पे रह जाते हैं।
हम्म।
अब बीस हज़ार रुपये वाला काम भी वो खुद करेंगे तो उनका लेवल पचास हज़ार से ऊपर बढ़ेगा कैसे? बढ़ ही नहीं सकता।
हाँ, स्टक ही रहेंगे।
यानी एक शेयरिंग माइंडसेट होना चाहिए, ये होना चाहिए कि हम मिल करके आगे बढ़ेंगे। अगर आप कुछ बड़ा करना चाहते हो तो there must be people कि आप छोटे से निकल सको और उसको कोई और कर सके। सब कुछ खुद ही करोगे तो आप बड़ा कैसे करोगे?
यस।
सबसे बड़ा क्या है बिजनेस में? सोचना, आइडिएशन, थिंकिंग। उसके लिए आप फिजिकली मेंटली फ्री होने चाहिए, तभी तो आप सोच सकते हो व्हाट्स नेक्स्ट। वो सोचने के लिए पहले आपका माइंड फ्री होना चाहिए छोटे छोटे चिंदी कामों से,
हाँ, तभी जाके वो आप।
तभी वहां से फ्री होगे ना। अब वो काम भी आप सारे खुद ही करोगे तो आप तो एग्जॉस्ट हो जाओगे फिजिकली भी और मेंटली भी, तो बड़ा कैसे करोगे बिजनेस को? ये प्रॉब्लम होती है 99% उन लोगों के साथ जो एक लेवल के बाद में आगे नहीं बढ़ पाते।